प्रायन भगवान की जय कामदा एक आदसी इधिश्ट ने पूछा बासुदेव आपको नमस्कार है कृपया आप यह बताईए कि चैत्र सुकलफ पच्छ में किस नाम की एक आदसी होती है भगवान स्रीकेश्ण बोले राजन एका गर्चित होकर यह पुरातन कदासनो जिसे बस्रेट जी ने राजा दिलीब के प्यक्रिक पर कहा ता दिलीब ने पूछा भगवान मैं एक बात सुनना चाहता हूं चैत्र मास के शुकलफ पक्च में किस नाम की एकादसी होती है बस्रेट जी बोले राजन चैत्र सुकलफ वक्ष में कामदा नाम की एकादसी होती है वह परम पुन्यमई है पाप रूपी इधन के लिए तो वह दावानल ही है प्राचीन काल की बात है नागपुर नाम का एक सुन्दर नगर था जहां सोने के महल बने हुए थे उस नगर में पुंडरीक आदी महापहंकर नाग नवास करते थे पुंडरीक नाम का नाग उन दिनों वहां राज करता था गंदर्व किंणर और अफसराइं भी उस नगरी का सीवन करती थी वहीं एक स्रेश्ट अफसरा थी जिनका नाम ललता था उनके साथ ललत नाम बाला गंदर्वी था वे दोनों पती-पत्नी के रूप में र नाग राज पुन्डरीक रास वहां बैट कर मनोरणdong कर रहा था उस समय ललत का गान हो रहा था कि इसके साथ उसकी प्यारी ललता नहीं थी गाती गाती उसे ललता का इस्मरन हो आया अत्य उसके पैरों की गती रुख गई और जीव लड़ खडाने लगी नागों में सेष्ट करकोटक को ललत के मन का संताफ ग्यात हो गया अत्य उसने राजा पुंडरी को उसके पैरों की गती रुखने और गान में तुटी होने की बात बता दी करकोटक की बाद सुनकर नागराज पुंडरी की आंकें क्लो से लाल हो गई उसने गाते हुए कामा तुर ललित को साब दिया दुर्वुद्ध तु मेरे सामने गान करते समय भी पत्मी के वसीवूत हो गया इसलिए राच्छस हो जा महराज पुंड्री के इतना कहते ही हुए गंदर राच्छस हो गया भैंकर मोख विक्राल आंकें और देखने मात से भै उपजाने वाला रूप ऐसा राच्छस होकर वह कर्म का फल होने लगा ललता अपने पती की विक्राल आकरती देख मनी मन बहुत चिंतित हुई भारी दुख से वह कष्ट पाने लगी सोचने लगी क्या करूं कहां जाओं मेरे पती पाप से कष्ट पा रहे हैं वह रोती हुई गने जंगलों में पती के पीछे पीछे गुमने लगी बन में उसे एक सुन्दर आस्रह आस्रम दिखाई दिया जहां एक मुनी सांत बैठे हुए थे किसी भी प्राणी के साथ उनका वहर भ्रोध नहीं था लड़ता सीखरता के साथ वहां गई और मुनी को पढ़ाम करके उनके सामने खड़ी हुई मुनी बड़े द्यालू थे बस दुखनी को देखर वे इस प्रकार वोले सुबे तुम कौन हो कहा से आई हो मेरे सामने सच-सच बताओ ललता ने कहा महामने बीर धन्वा नाम वाले गंदर्व हैं मैं उन्ही महत्मा की पुत्री हूँ मेरा नाम ललता है मेरे स्वामी अपने पाप दोस के कारण राच्चस हो गए हैं उनकी यह वस्ता देखकर मुझे चैन नहीं है ब्रह्मन इस समय मेरा जो कर्तब्य है वो है बता राच्चस भाव कुसे चुटकारा पाजाएं उसका अपदेश कीजिए रिसीवो ले बद्रे इस समय चैत्रमास के सुक्लबक्च की कामदा नामक एकासीतिती है जो सब पापों को हरने वाली और उत्तम है तुम उसी का विदी पूर्वक ब्रत करो और इस ब्रत का जो पुन्य हो उसे अपने स्वामी को दे डालो पुन्य देने पर च्छन पर में ही उसके स्राप का दोस्त दूर हो जाएगा राजन मुनीका यह बचन सुनकर ललता को बड़ा हर्स हुआ उसे एकासी को पवास करके दौर्वासी के दिन उन ब्रहमर्वर्व के समीप ही भगवान वासद किया है उसके पुन्य के प्रवाव से मेरे पती का राच्छे स्वाव दूर हो जाए बसिट जी कहते हैं ललता के इतना कहते ही उसी चंड ललत का पाफ दूर हो गया उसने धिब धिया धारन कर लिया राच्छे स्वाव चला गया और गंदर्व की प्राप्ति हुई पर अत्यंत सोबा पाने लगे यह जानकर इस एकासी के व्रत का यत्म पूर्वक पालन करना चाहिए मैंने लोगों के लिए तुम्हारे सामने इस व्रता का प्रणन किया है कामदा एकासी भ्रहम अत्या आधि पापों तुसा पिसाचत्व आधि दोसों का नास करने वाली है राजन इसके पढ़ने और सुनने से बाज पे यग्यका फल मिलता है कामदा एकासी कता आपको कैसी लगी कॉमेंट्स करके कॉमेंट्स बोक्स में जरूर बताएं और हाँ दोस्तों वीडियो लाइक सेर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्स्राइब करें ताक हमारे नहीने वीडियो आप तक पहुंच सकें उसके नोटिफिकेशन आपके पहुंच सकें तो सब्स्राइब जरूर करें और लच्वीन आरायन भगवान की जैग